Hello friends, welcome to Radha Kitchen Tadka. जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती है, सभी का मन करता है कुछ ठंडा ठंडा खाने का। आज लाई हूँ मैं fruit Custard की recipe, जो कि बहुत ही ठंडा और यमी होता है। इसके लिए एक लीटर दूध लिया है और आधा बाउल दूध मैंने बचा लिया है, ये डाल दिया है एक बाउल के अंदर, और बाकी का दूध मैंने डाल दिया है कढ़ाई में। गैस के ऊपर रख देंगे कढ़ाई को गर्म होने के लिए, और जो बाउल के अंदर दूध बचाया हुआ है इसके अंदर डालूँगी मैं तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर। यहाँ मैंने लिया है वनीला का कस्टर्ड पाउडर और तीन चम्मच डाल दिए है मैंने दूध के अंदर, जो मैंने बाउल के अंदर रखा हुआ था। इसे मिला देंगे, इसका घोल बनाकर साइड में रख देंगे और गैस के ऊपर रख देंगे कढ़ाई और दूध को बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। दूध में जैसे ही बॉयल आएगा बाकी की चीज़ें इसके अंदर डालेंगे। दूध में बॉयल आ गया है और यहाँ मैं डाल रही हूँ थ्री फोर्थ कप चीनी। मीठा आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बट ठंडी चीज़ों में मीठा थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ता है, इसीलिए मैंने थ्री फोर्थ कप डाली है चीनी। चीनी को अच्छी तरह से मिला देंगे। चीनी मेल्ट होने तक इसे पकाएंगे चलाते हुए, ताकि चीनी नीचे जमे ना। और यहाँ बॉयल आ गया है, चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अभी डालेंगे custurd, जो हमने custurd का घोल बना कर रखा था उसे पहले चम्मच से एक बारी मिलाकर फिर धीरे धीरे डालेंगे, एक साथ बिल्कुल नहीं डालेंगे। एक साथ डाल दिया तो custurd नीचे से कढ़ाई से चिपक जाएगा। थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे और दूसरे हाथ से पैन में चलाते हुए स्पैचुला से custurd डाल दिया है। अभी इसे पकने देते हैं। custurd को पकने में तीन से चार मिनट लग जाते हैं। बॉयल आने तक इसे अच्छी तरह से पकाएंगे, चलाते रहेंगे ताकि कढ़ाई से custurd चिपके ना। और फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली नई नई वीडियो पहुंचे आपके पास सबसे पहले। दो मिनट हो गए हैं, custurd में उबाल आ गया है, बॉयल हो गया है custurd. बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, बस दो मिनट के लिए ही पकाना है बॉयल आने के बाद, ताकि अच्छी तरह से custurd पक जाए। और custurd बनकर है तैयार। गैस को ऑफ कर देंगे। custurd को रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। बीच-बीच में custurd को चलाते रहें ताकि इसके ऊपर मलाई ना जमे। custurd को ठंडा होने देते हैं। गर्मियों में बहुत ज़्यादा लाइक किए जाते हैं ये ठंडे डेजर्ट। और ये देखिए ठंडा हो गया है custurd अच्छी तरह से, इसके कोटिंग कंसिस्टेंसी आ गई है। अभी इसे बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। बोल के अंदर डाल लिया है मैंने और अभी इसके अंदर मिलाएंगे fruit. fruit आप अपनी पसंद से कोई भी डाल सकते हैं, बट इसके अंदर ज़्यादा खट्टे या रेशेदार fruit ना डालें, जैसे संतरा, वाटरमेलन, ऐसे fruit इसके अंदर ना डालें। यहाँ मैंने एप्पल काट लिया है छोटे-छोटे टुकड़ों में और आधी बनाना काट ली है, इसे भी बारीक टुकड़ों में काट लिया है। पंद्रह से बीस मैंने हरे अंगूर ले लिए हैं और पंद्रह से बीस ही ले लिए हैं काले वाले अंगूर।
सारे ही fruit को custurd के साथ अच्छी तरह से मिला देंगे। और अभी इसके अंदर लास्ट डालेंगे हम अनारदाने। इसके बगैर तो custurd अधूरा सा लगता है। अनारदाने डाल दिए हैं मैंने इसके ऊपर और ये देखिए इसका लुक ही कितना अच्छा चेंज हो जाता है, कितना प्यारा लग रहा है देखने में, कितना टेम्पटिंग है, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। बिल्कुल तैयार है custurd फ्रिज में रखने के लिए, खाने के लिए नहीं है अभी तैयार। फ्रिज में रखेंगे इसे दो घंटे के लिए, बिल्कुल ठंडा होने देंगे, इसके बाद इसे सर्व करेंगे। और दो घंटे के बाद इसे चेक करते हैं। ये देखिए custurd हमारा तैयार है। और ये recipe आइसक्रीम को भी फेल करने वाली recipe है, बहुत ही यमी है, हेल्दी है, बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी है क्योंकि सारे fruit है जो आप इसके अंदर डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। बहुत ही ठंडी ठंडी यम्मी सी recipe है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।